दोस्तों यहाँ पर बताने वाला हूँ कि म्यूचुअल फंड के अंदर अगर autopay इनेबल कर दिया गया है तो इसको डिसेबल कैसे करेंगे। कई बार होता है कि हम autopay इनेबल तो कर देते हैं लेकिन हम पेमेंट नहीं करना चाहते हैं या किसी कारण से हमें दिक्कत आ रही है पैसे का, तो हम इसको autopay जो सिस्टम है इसको डिसेबल करना चाहते हैं यानी हटाना चाहते हैं तो बड़े आसानी से हटा सकते हैं। तो चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस आपको दिखा देता हूँ। आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो इसलिए मैं बिल्कुल स्टार्ट से बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले angel one app को ओपन कर लेता हूँ और अपने आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेता हूँ। angel one app को इसलिए ओपन किया है क्योंकि इसी के अंदर मैंने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया हुआ है, SIP करा हुआ है। यहाँ पर आपको बताता चलूँ, किसी भी ऐप के अंदर ये फैसिलिटी है कि आप SIP का जो autopay सिस्टम है उसको बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं म्यूचुअल फंड वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही म्यूचुअल फंड के ऊपर मैंने क्लिक किया, मेरे म्यूचुअल फंड की डिटेल्स आ गई हैं। मैं यहाँ SIP के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। SIP के ऊपर क्लिक किया मैंने तो यहाँ पर मेरा SIP दिखने लगा है। अब ये देखिए जो autopay सेट हुआ है ये मैंने phonepe ऐप के थ्रू किया हुआ है, तो यहाँ से ये रिमूव डायरेक्ट नहीं होगा, इसके लिए मुझे phonepe ऐप में जाना पड़ेगा। आपने भी जिस भी ऐप का यूज़ करके autopay इनेबल किया होगा उस ऐप को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने phonepe ऐप को ओपन कर लिया है और अपना पिन डाल के लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर हमें ये जो प्रोफाइल हमारी दिखती है, हमें इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ ऊपर ध्यान दीजिए, आपकी प्रोफाइल दिखेगी, प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, पर autopay सिस्टम मिलेगा। autopay सिस्टम के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर ऑटो पेज वाले सेक्शन में जब आप आएंगे तो जितने भी जगह पर आपका autopay इनेबल होगा वो दिखने लगेगा। जैसे अभी देखिए angel one के म्यूचुअल फंड के अंदर हमारा इनेबल है, हम इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं, इसकी डिटेल्स दिखने लगी। अगर हम इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर डिलीट autopay का ऑप्शन आएगा, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के लिए पिन मांगेगा, पिन डालने के बाद अब यहाँ पर देखिए auto pay has been deleted आ गया है, यानी जो autopay सिस्टम था वो डिलीट हो चुका है। अब हम बैक आ सकते हैं या phonepe को सीधा बंद कर सकते हैं। फिर से म्यूचुअल फंड वाले सेक्शन में आ जाता हूँ angel one app के अंदर और SIP वाले सेक्शन में जा कर के देखता हूँ तो मुझे दिखेगा कि autopay सिस्टम जो है वो रिमूव हो चुका है और यहाँ से autopay सिस्टम हट चुका है। अब जब भी हमें पेमेंट करना होगा मैनुअली करना होगा। अगर हम इसको autopay सेट करना चाहते हैं तो उसका वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करके आप autopay सेट कर सकते हैं और रिमूव करना तो आपने सीख ही लिया। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो म्यूचुअल फंड यहाँ पर दिखाया गया है वो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, इसको मैंने वीडियो बनाने के लिए केवल बाई किया हुआ है। आपकी मर्जी है आप कौन से म्यूचुअल फंड को बाई करना चाहते हैं, उसके ऊपर थोड़ी रिसर्च करेंगे, then उसके बाद डिसाइड करेंगे कि कहाँ पर आपको पैसा इन्वेस्ट करना है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।